आइए आपको सीधे लिए चलते हैं। राजेश पवार इस वक्त Kyiv से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। राजेश, एक तो Kyiv के क्या हालात और कितना दम है इस बात में कि रूस की सेना एक तरह से Kyiv में आकर फंस गई है। दूसरा सवाल, ये जो ब्रसेल्स में हो रहा है, इससे यूक्रेन को क्या मदद होगा? क्या ये पश्चिमी देश सोचते हैं कि वो ब्रसेल्स से दबाव बनाएँगे और Putin पर असर हो जाएगा? दोनों पर आपका टेक। राजेश। राजेश के पास चलेंगे। राजेश पवार हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ Kyiv से जुड़ रहे हैं, लेकिन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। यूक्रेन पर रूस के मिसाइल अटैक से लेकर हर तरीके के हथियारों का इस्तेमाल इस वक्त रूस करता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन दूसरी तरफ Kyiv शहर में ये यूक्रेन का दावा है कि रूसी सिपाही वहाँ पर, रूसी सैनिक फंस गए हैं और उन्हें घेर लिया गया है। वहीं Mariupol में भारी तबाही, आम नागरिकों की मौत हो रही है। भुखमरी की नौबत कई दिनों से वहाँ पर आई हुई थी क्योंकि रोजमर्रा की चीजें नहीं पहुँच रही थी। लगातार अटैक रूस की तरफ से Mariupol ने भी झेला। इस बीच अलग अलग जगहों से आती हुई तस्वीर जो ये बता रही है कि किस तरह का हमला इस वक्त रूस अलग अलग जगहों पर यूक्रेन में कर रहा है। लेकिन जो कुछ ब्रसेल्स में हो रहा है, NATO से लेकर यूरोपीय यूनियन के देशों की बैठक जिसके जरिए दबाव बनाने की कोशिश है व्लादिमीर Putin पर, लेकिन क्या इस तरह के दबाव में आकर Putin ये अटैक रोक देंगे? इसकी संभावना एक्सपर्ट्स कम ही बताते हैं। दो खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। Lieutenant general Shankar Prasad ji, former DG infantry Indian army के हमारे साथ जुड़ गए हैं। मेजर जनरल ए के सिवाच साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। मैं आपके साथ जनरल शुरुआत करना चाहती हूं क्योंकि जो तस्वीर अब हम देख रहे हैं, एक तरफ यह कोशिश हो रही है कि Putin पर दबाव बनाया जाए। जनरल प्रसाद, दबाव बनेगा या फिर यह उकसाना साबित हो जाएगा? और जो रूसी आर्मी Kyiv में इस वक्त फंसी हुई दिखाई दे रही है, उस पर आपकी क्या राय है जनरल प्रसाद?
देखिए, दबाव तो तब बनेगा जब आज की मीटिंग के बाद कोई पुख्ता बात निकलेगी।
हम्म।
आज की जो मीटिंग हो रही है वहां पे अमेरिकन प्रेसिडेंट भी आए हुए हैं, सब यूरोपियन लीडर्स हैं, जी सेवन की बात हो रही है, यूरोपियन यूनियन की बात हो रही है, NATO के अध्यक्ष वहां सब बैठे हैं, उनकी बातचीत हो रही है। इसके अंत में क्या नतीजा निकलता है उस पर निर्भर करेगा कि इस पर युद्ध का क्या डायरेक्ट असर पड़ रहा है। अगर इसका युद्ध पर असर वो पड़ा जो कि आज तक पड़ता चला रहा था पिछले तीस दिन से कि हम इसको और हथियार देंगे, इनको और हम पैसा भेजेंगे, इनकी और हम बाहर से हौसला अफजाई करेंगे, इनके रिफ्यूजीज को हम देखभाल करेंगे, इस किस्म की बातें आती हैं। हम अपनी बॉर्डर स्टेट्स जो है यूरोपियन यूनियन की उनको और स्ट्रांग बनाएँगे, इस किस्म की बातें आती हैं, तो Putin पर इसका कोई असर पड़ने वाला नहीं है। Putin अपने लक्ष्य पर चलते रहेंगे। लेकिन अगर इस बैठक के बाद कुछ ऐसी बात निकली जिससे कि ये लगने लगे कि बूट्स इन ग्राउंड यूक्रेन के अंदर जाने वाले हैं, कुछ सेना जाने वाली है, या NATO फोर्सेस किसी और फ्रंट को खोलेंगी या किसी और जगह कोई हरकत करके इनको दबाव डालेंगी, तो हो सकता है कि उसका जवाब Russia देना शुरू कर दे। लेकिन मुझे ऐसी संभावना नजर नहीं आती कि कोई ऐसा डिसीजन होगा जिससे कि ये ट्रुप्स को कमिट करेंगे, जिससे ये कि इफेक्टिवली Russia को एंगेज करेंगे मिलिट्री मैनर में। इकोनॉमिक सैंक्शंस अवश्य निकलेंगी और कुछ करेंगे और दबाव डालने की कोशिश करेंगे, बॉर्डर एरियाज में हथियार और भेज देंगे, अपनी ट्रुप्स को तगड़ा बनाएंगे, NATO को दिखाएंगे कि NATO दिन पे दिन स्ट्रांग हो रहा है। उन सब चीज़ों पे Russia निगाह रखेगा, लेकिन हरकत कुछ नहीं करेगा। इसी तरह से जो डेटरेंस उसकी वैल्यू है, जैसे न्यूक्लियर डेटरेंस है, उसको अपग्रेड करेगा, जिस तरह से उसने ऑलरेडी एक अपग्रेडेशन का फेज वन दिखा दिया है, जिसमें उसने कहा है कि न्यूक्लियर वेपन्स की भी बा-, बातचीत हो सकती है, nuclear use of nuclear weapons is also possible. उसने अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को जो उसको एक स्टेप और ऊपर कर दिया है। These are all part of nuclear deterrence. ये न्यूक्लियर इस्तेमाल की बात कतई ना की जाए, ना मैं करना चाहता हूं, ना विश्व में इसकी बात कोई करना चाहेगा। Mutual nuclear weapons are weapons of mass destruction, यानी कि it is absolutely mutual destruction certified. तो इसमें दुश्मन वर्ल्ड में कोई नहीं जाना चाहेगा। इस समय आप देखिए वर्ल्ड की ऑब्जेक्टिव क्या है। वर्ल्ड की ऑब्जेक्टिव है इकोनॉमी को इंप्रूव करना। ये जो हथियार बिक रहे हैं इससे लोगों की इकोनॉमी बढ़ रही है, तेल के दाम बढ़ रहे हैं, सब जगह जो युद्ध हो रहा है basically it is for economic reasons. तो इकोनॉमिक रीजंस पे युद्ध चलता रहेगा। अब आ-, आगे यूक्रेन में इनको कब सक्सेस मिलेगी, कितनी सक्सेस मिलेगी, वो तो टाइम ही बता सकता है कि Russia की स्ट्रैटेजी किस तरह से बदली जा रही है, किस तरह से लॉजिस्टिक्स को इम्प्रूव किया जा रहा है, किस तरह से वो बातचीत बढ़ती अगर होती है यूक्रेन और Russia के बीच में। लेकिन आज की जो बात आपने पूछी मुझसे, वो तो मैंने आपको सब बिल्कुल क्लियर लफ्जों में बता दी।